यूथ की आइकॉन समाजवादी पार्टी की नेता जिनके भाषण की विपक्ष भी करता है तारीफ। अखिलेश यादव लेकर चलते हैं अपने साथ, विदेश से पढ़ाई करने के बावजूद भी नहीं भूली भारतीय संस्कार। संसद में जब पहली बार गूंजी तो विपक्ष ने भी बजाई तालियां। हिंदू मुस्लिम ना कर कर करती हैं मुद्दे की बात। जी हम बात कर रहे हैं समाजवादी पार्टी की दिग्गज नेता और Kairana सीट से मौजूदा सांसद इकरा हसन की। आखिर कौन है इकरा हसन, तो आइए आपको बताते हैं। इकरा हसन का जन्म 26 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को उत्तर प्रदेश के Kairana में हुआ था। इकरा हसन एक राजनीतिक परिवार से ताल्लुक रखती हैं। इकरा हसन के दादा, पिता और मां सांसद रह चुके हैं, जबकि उनके बड़े भाई नाहिद हसन लगातार तीसरी बार विधायक हैं। राजनीति में एंट्री की बात करें तो इकरा हसन ने साल 2016 में पहली बार जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ा था, लेकिन उन्हें यहां से निराशा हाथ लगी। उन्हें 5000 वोटों से हार का सामना करना पड़ा। हालांकि वह Kairana की राजनीति में लगी रहीं और साल 2024 में लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने उन्हें उम्मीदवार बनाया और इकरा हसन ने भारी बहुमत के साथ यहां से जीत दर्ज की। और फिर इकरा हसन संसद भवन पहुंची और फिर उनके भाषणों की खूब चर्चा होने लगी। इकरा हसन की एजुकेशन की बात करी जाए तो उनकी शुरुआती पढ़ाई दिल्ली के क्वींस मैरी स्कूल से हुई है। फिर दिल्ली के लेडी श्री राम कॉलेज से उन्होंने ग्रेजुएशन किया। इसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी से एलएलबी करने के बाद लंदन चली गई। लंदन में उन्होंने इंटरनेशनल लॉ एंड पॉलिटिक्स में पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई की और साल 2021 में भारत वापस लौटी। इकरा हसन तब सबसे ज्यादा चर्चा में आई जब उन्होंने पहली बार सीएए और एनआरसी का विरोध किया। वहीं इकरा हसन की संपत्ति की बात की जाए तो इकरा हसन के पास चालीस हजार की नकदी, 35 किलोग्राम सोना, इसके अलावा उनके नाम पर Kairana और अंबेडकर नगर में जमीन है। हालांकि उनके पास अपनी कोई गाड़ी नहीं है। इसके अलावा तकरीबन साढ़े आठ लाख रुपए का ग्रेजुएशन का उनके ऊपर लोन है। वहीं संसद भवन में इकरा हसन की मौजूदगी की बात की जाए तो इकरा हसन को ना सिर्फ उनकी पार्टी के नेता पसंद करते हैं, बल्कि विपक्ष के नेता भी इकरा हसन को पसंद करते हैं और उनकी जमकर तारीफ करते हैं। खुद शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने इकरा हसन की तारीफ की। दरअसल जनपद शामली में रेल यात्रा की समस्या को उठाते हुए हिंदू समाज के तीर्थ क्षेत्र प्रयागराज और माता वैष्णो देवी के लिए सीधी ट्रेन शुरू कराने की मांग कर सभी का दिल जीतने का काम कर चुकी हैं। इकरा हसन ने अब अपने Kairana लोकसभा क्षेत्र में शिक्षा की समस्या बताते हुए केंद्र सरकार से वहां पर शिक्षा का वातावरण सुगम और सरल बनाने की मांग की है, नए नए कॉलेज बनाने की मांग की है। यहां पर बड़ी मांग वो केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से करती हुई नजर आई थी। जवाब देने के लिए जैसे ही शिक्षा मंत्री खड़े हुए तो उन्होंने सांसद इकरा हसन के संसद में दिए गए भाषण की तारीफ से अपनी बात की शुरुआत की। ऐसे में साफ दिखाई देता है कि इकरा हसन आने वाले समय में एक बड़ी युवा नेता के रूप में उभरेंगी। तो ये थी इकरा हसन की कहानी। आपको हमारा वीडियो पसंद है, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।